नमस्कार दोस्तों, PVRstudy में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं NCERT Class 9 का संख्या पद्धति Exercise1.3, NCERT Class 9th। NCERT Class 9th की Exercise1.3 है, पहला चैप्टर है संख्या पद्धति। मैं कृष्ण कुमार शुक्ला PVRstudy पर आपका स्वागत करता हूं। Exercise1.3 शुरू करने से पहले कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं जो आपको जानना बेहद ज़रूरी है, नहीं तो पूरा एक्सरसाइज आपको बिल्कुल समझ में आने वाली नहीं है। तो सबसे पहले हम इसके कॉन्सेप्ट्स को जानेंगे, सीखेंगे, परिभाषा दे-, देखेंगे, उसके बाद क्वेश्चंस करेंगे। तो वास्तविक संख्याएं एवं उनके प्रसार, वास्तविक संख्याओं के प्रसार पर ही ये पूरा चैप्टर है। कैसे उनका प्रसार होता है आइए देखते हैं। जैसे आप देख रहे हैं तीन बटे चार, एक बटे तीन, पाँच बटे सात। इसका मतलब क्या है कि चार को तीन में भाग किया जाएगा, तीन में चार से भाग किया जाएगा, यहाँ पर तीन से एक में भाग किया जाएगा, यहाँ पर सात से पाँच में भाग किया जाएगा। मेरे प्रिय विद्यार्थियों, साथियों, जब हम किसी संख्या को किसी संख्या से भाग करते हैं तो हमारे पास दो कंडीशन प्राप्त होती है। पहली कि जब किसी को भाग करेंगे तो हमारे पास कुछ शेषफल आएगा, या तो शेषफल जीरो हो जाएगा, जाके कट जाएगा, या फिर शेषफल जो आएगा वो ऐसे आता जाएगा आता जाएगा, कभी कटेगा नहीं, कभी समाप्त नहीं होगा। तो इसमें दो कंडीशन बनती हैं, आइए देखते हैं कैसे। चार है, तीन में भाग देना है, चार का पहाड़ा तीन में नहीं जाएगा तो दशमलव बढ़ाएंगे, अब ये बन जाएगा तीस। अगर आपको भाग देना नहीं आता तो PVRstudy के जीरो लेवल math से आप सीख सकते हैं, बेसिक से बिल्कुल जीरो से आप हीरो बनेंगे। आप वहाँ से जीरो लेवल math से आप सीख सकते हैं भाग देना। तो आइए देखते हैं। अब ये बन गया थर्टी, चार का पहाड़ा थर्टी से ज़्यादा ना हो, चार सते अट्ठाईस, माइनस करेंगे दो, एक बार दशमलव बढ़ा लिए हैं तो दशमलव बढ़ाने की जरूरत नहीं, जीरो बढ़ाएंगे, फिर चार से डिवाइड करेंगे, चार पंचे बीस, और ये पूरा पूरा जीरो आ गया, कट गया, समाप्त हो गया, एंड हो गया, समाप्त हो गया, एंड हो गया। क्या हो गया? समाप्त हो गया, समाप्त हो गया। यहाँ पर ये भाग जो है शेषफल जीरो आ गया और समाप्त हो गया, ठीक है, जीरो आ गया। अब यही भाग तीन से हम एक में करते हैं, पहाड़ा नहीं जाएगा, वही काम करेंगे, दशमलव बढ़ाएंगे और यहाँ पर जीरो लिख लेंगे। तीन का पहाड़ा पढ़ेंगे, तीन त्रिका नौ, तीन तीन नौ, अ, माइनस करेंगे वन, जीरो बढ़ाएंगे, फिर नाइन, फिर माइनस करेंगे वन, ऐसे ही थ्री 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 वन ऐसे ही आता जाएगा कहाँ तक, अनंत तक, ये भी अनंत तक। तो यहाँ पर हमें आंसर क्या प्राप्त हुआ था, जीरो पॉइंट सेवन फाइव, यहाँ पर ये समाप्त हो गया था। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, zero point three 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 ऐसे ऐसे कहाँ तक, ये अनंत तक आता जा रहा है। ठीक है, तो आप भाग देंगे तो आपको दो कंडीशन प्राप्त होगी। पहली, पहली की आपको दशमलव के बाद कुछ डिजिट बढ़ाने के बाद आपका शेषफल जीरो आ जाएगा और आपका भाग समाप्त हो जाएगा। दूसरी कंडीशन क्या प्राप्त होगी, पहली कंडीशन, दूसरी कंडीशन। दूसरी कंडीशन ये प्राप्त होगी कि आप भाग देते जाएंगे, संख्या रिपीट होती जाएंगी और कभी भी समाप्त नहीं होगा, आपका शेषफल कभी भी जीरो नहीं आएगा। आइए एक भाग देकर और देख लेते हैं। ये तो पहले ही डिजिट पर रिपीट होने लगा, तो यहाँ पर ये तीन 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 ऐसे ऐसे रिपीट हो रहा है। तो यहाँ पर सात का भाग देते हैं पाँच में, नहीं जाएगा, दशमलव बढ़ाएंगे और पचास बन जाएगा, सेवन बार जाएगा, सात सत्ता उनचास, वन आया, फिर जीरो, सात एक कम सात, माइनस करेंगे तीन आया, जीरो तीस बन गया, सात चौक अट्ठाईस, माइनस करेंगे दो आ जाएगा, फिर जीरो बीस बन जाएगा। जीरो क्यों बढ़ रहा है बार बार यहाँ पर, क्योंकि हम दशमलव बढ़ा लिए एक बार, एक बार दशमलव लिख लेते हैं तो आप एक एक जीरो बढ़ा सकते हैं। इसके बाद बीस आ गया, कितनी बार जाएगा, सात दूना चौदह, छः, देखते हैं कहाँ तक ये आता है, कटता भी है कि नहीं कटता है। तो छः आ गया, फिर जीरो आ गया, सात अठे छप्पन, फिर माइनस चार आ गया, अभी भी नहीं आ रहा, सात, फिर जीरो बढ़ाएंगे चालीस बन गया, चालीस का पहाड़ पड़ेंगे, सात पच्चे पैंतीस, लगभग पाँच बार, सात पच्चे पैंतीस आ जाएगा, पाँच आ जाएगा, फिर बढ़ाएंगे जीरो, फिर सात सता उनचास, ये देखिए सात सता उनचास और एक जीरो, अब ये क्या आ जाएगा, माइनस करेंगे वन। अब देखिए जैसे ही यहाँ पे पचास था और यहाँ भी पचास आ गया, यहाँ पचास था और यहाँ भी पचास आ गया, यानी अब ये नंबर भी क्या होने लगा, रिपीट होने, यहीं से रिपीट होने। अब इसके आगे ले जाएंगे तो इसके बाद कहाँ से रिपीट होगा, इसका देखिए, इसका बता रहे हैं जीरो दशमलव सात एक चार दो आठ पाँच सात। इसके बाद ये देखिए यही सात यहाँ से रिपीट होने लगा, सात एक चार दो आठ पाँच सात एक चार दो आठ पाँच सात एक चार दो आठ, ऐसे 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 ये रिपीट होता जाएगा। तो जब रिपीट होने लगता है तो इसको इसके ऊपर बार लगाकर लिख लेते हैं। जैसे इसको क्या लिखेंगे, जीरो पॉइंट सेवन फाइव ही रहने देंगे, ठीक है। इसको क्या लिख लेंगे, जीरो पॉइंट थ्री थ्री रिपीट हो रहा है, थ्री के ऊपर बार लगा लेंगे, इसको बार पढ़ते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि ये नंबर बार बार रिपीट हो रहा है। ऐसे यहाँ पर क्या लिख लेंगे, इसको zero point seven one four two eight five यहाँ तक। इसके बाद फिर रिपीट हो रहा है सेवन से, तो ये पूरा का पूरा नंबर रिपीट हो रहा है। तो पूरे पर क्या लगा लेंगे, बार लगा लेंगे। इसका मतलब क्या होता है, बार होता है। तो यहाँ पर हमें दो चीज़ें पता चली कि कोई भी संख्या से हम भाग देते हैं तो पहली स्थिति में क्या होता है, वो आके समाप्त हो जाता है। जब समाप्त हो जाता है तो इस दशमलव को क्या कहते हैं, शांत दशमलव। क्या हो गया, समाप्त हो गया, तो इसको क्या कहेंगे, शांत दशमलव। ये कैसा दशमलव है, शांत दशमलव है। अब दूसरी कंडीशन ये है, दूसरी स्थिति ये है कि शेष कभी भी शून्य नहीं होगा, शेष कभी भी समाप्त नहीं होगा। शेष यहाँ पर दोनों कंडीशन में शेष कभी शून्य नहीं हो रहा है, तो इसको क्या कहेंगे, अशांत दशमलव। अशांत। ये दोनों क्या हैं, ये भी और ये भी क्या हैं, अशांत हैं, अशांत है। ये अशांत है, लेकिन अशांत होने के साथ साथ क्या है, रिपीट हो रहा है बार बार, रिपीट। तो इसको क्या करेंगे, रिपीट हो रहा है तो इसके लिए इसको क्या लिखते हैं टर्म्स, आवर्ती, आवर्ती, ठीक है। ये अशांत आवर्ती हो जाएगा। ये शांत दशमलव है, ये अशांत आवर्ती दशमलव है। तो इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, शांत को टर्मिनेटिंग, मतलब शांत हो गया, टर्मिनेट हो गया, खत्म हो गया, टर्मिनेटिंग, शांत दशमलव टर्मिनेटिंग। अशांत को क्या कहेंगे, नॉन टर्मिनेटिंग। अशांत है ये नॉन टर्मिनेटिंग है, नॉन टर्मिनेटिंग, नॉन टर्मिनेटिंग। और आवर्ती मतलब रिपीट हो रहा है, recurring, recurring, R E C U double R I N G, non terminating recurring. Recurring का मतलब है बार बार रिपीट हो रहा है, रिकर हो रहा है।
नॉन टर्मिनेटिंग अशांत है। तो इससे हमें दो चीज़ें पता चली, क्या एक शांत दशमलव, एक अशांत आवर्ती दशमलव। जब किसी संख्या में हम भाग देते हैं तो दो ही कंडीशन होती है, एक शांत दशमलव, एक अशांत और रिकरिंग, अशांत और आवर्ती। तो आइए देखते हैं इनको परिभाषा में कैसे लिखेंगे दोनों को। देखिए, शांत दशमलव टर्मिनेटिंग क्या होगा, जब दशमलव प्रसार में शेषफल, ये वाला शेषफल शून्य हो जाता है तो इसे शांत दशमलव कहते हैं। Example one by two, three by four, seven by eight. जब शेषफल शून्य हो जाता है, हमने देखा था तीन बटे चार वाले एग्जाम्पल में क्या था, दशमलव शून्य हो गया था। तीन बटे चार को भाग दिए थे, पॉइंट सेवन फाइव आया था और लास्ट में दशमलव शून्य हो गया था। तो ये कौन सा दशमलव हुआ, शांत दशमलव हुआ, ये शांत दशमलव हुआ। तो शांत दशमलव की परिभाषा क्या हो गई, जब दशमलव प्रसार में शेषफल शून्य हो जाता है तो इसे शांत दशमलव कहते हैं। Example one point one point two, three point four, seven point, बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, आप देख सकते हैं भाग दे करके। तो ये हो गया शांत दशमलव। अब अशांत दशमलव क्या होता है, अशांत और आवर्ती, उसकी भी परिभाषा देख लेते हैं। तो दूसरा क्या है, अशांत आवर्ती दशमलव, इंग्लिश में non terminating recurring. Non terminating का मतलब कभी ना समाप्त होने वाला यानी अशांत, रिकरिंग का मतलब बार बार आने वाला यानी आवर्ती। तो देखते हैं, जब दशमलव प्रसार में शेषफल की पुनरावृत्ति होने लगती है, यानी शेषफल, वही शेषफल कुछ चरणों के बाद जब बार बार आने लगता है तो इसे अशांत आवर्ती दशमलव कहते हैं। जैसे एक बटे सात, एक बटे सात, पाँच बटे सात, एक बटे तीन। आपने देखा होगा शेषफल की पुनरावृत्ति कब हो रही थी, पाँच बटे सात को जब हमने भाग दिया था तो क्या आ रहा था, जब पाँच बटे सात में हमने भाग दिया था तो दशमलव सात एक चार दो आठ पाँच, सात एक चार दो आठ पाँच यही रिपीट होने लग रहा था। तो ये क्या होगा, अशांत होगा क्योंकि कभी शांत नहीं हो रहा। और आवर्ती क्यों होगा, क्योंकि बार बार वही रिपीट हो रहा है। वन अपान थ्री में क्या आ रहा था, zero point three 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 repeat हो रहा था। तो इसको बार लगाकर लिख देते हैं, जो रिपीट होगा उसके ऊपर बार लगा देंगे, इस पे जीरो पॉइंट थ्री के ऊपर बार लगा देंगे। तो यही है अशांत आवर्ती दशमलव, अशांत आवर्ती दशमलव। इसके अलावा भी तीसरी कंडीशन एक होती है, वो क्या होती है, तीसरी कंडीशन क्या होती है कि अशांत है, आवर्ती है, लेकिन अशांत है, कभी समाप्त नहीं हो रहा है और रिपीट हो रहा है। तीसरी स्थिति होगी कि वो अशांत भी होगा और कभी समाप्त भी नहीं होगा, अशांत भी होगा और वो बार बार कभी रिपीट भी नहीं होगा। जैसे एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के तौर पर देखते हैं, जैसे अगर हम बाईस बटे सात लिखते हैं, बाईस बटे सात लिखते हैं या अंडर रूट बाईस बटे सात लिखते हैं या अंडर रूट टू लिखते हैं। बाईस बटे सात क्या होता है? पाई होता है, पाई का मान बाईस बटे सात होता है। अंडर रूट टू ये भी क्या होता है? जब इसको हम भाग करेंगे तो देखेंगे कि ये कभी ना तो समाप्त हो रहा है और ना कभी रिपीट ही हो रहा है, ये चलते जा रहा है, चलते जा रहा है, चलते जा रहा है। जब इसको भाग देंगे तो कितना आएगा देखते हैं। इसका भाग बहुत ही ज़्यादा जा रहा है। बाईस बटे सात को भी निकालेंगे, तीन दशमलव एक चार एक पाँच नौ दो छः पाँच तीन पाँच आठ नौ सात, ऐसे ही ये करोड़ों मान आएंगे इसके, लेकिन ये कभी ना तो समाप्त होगा और ना ही कभी रिपीट होगा। तो ये होगा नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिकरिंग, यानी अशांत अनावर्ती। क्या होगा ये? अशांत आवर-, अनावर्ती, अशांत होगा ये, अशांत होगा और अनावर्ती होगा, अनावर्ती दशमलव होगा, अशांत और अनावर्ती दशमलव होगा। क्यों होगा? क्योंकि ये संख्याएं क्या हैं? अपरिमेय हैं, अपरिमेय, ये संख्याएं अपरिमेय हैं। तो हम कह सकते हैं कि अपरिमेय संख्याओं का दशमलव कैसा होता है? अशांत और अनावर्ती होता है। अपरिमेय संख्याओं का दशमलव कैसा होता है? अशांत और अनावर्ती होता है। अशांत नॉन टर्मिनेटिंग और non recurring, non terminating non recurring. तो ये था कुछ कॉन्सेप्ट्स। इसके बाद हम तुरंत आते हैं एक्सरसाइज पर। एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे 1.3, फटाफट देखेंगे क्वेश्चंस। अब आपको सॉल्व करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी क्योंकि आपको पता है, सारे कॉन्सेप्ट्स पता है। शांत दशमलव क्या होता है, अशांत दशमलव क्या होता है, अशांत आवर्ती क्या होता है, अशांत अनावर्ती क्या होता है। अब आप हम देखेंगे Exercise1.3 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। तो चलिए देखते हैं सारे कॉन्सेप्ट सीखने के बाद Exercise1.3। 1.3 का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित भिन्नों को दशमलव रूप में लिखिए और बताइए कि प्रत्येक का दशमलव प्रसार किस प्रकार का है।
तो इसमें क्वेश्चन नंबर एक में क्या है, thirty six upon hundred. Thirty six upon hundred को दशमलव में चेंज करना है और बताना है कि ये दशमलव किस प्रकार का है। किस प्रकार का मतलब कि शांत दशमलव है, अशांत आवर्ती दशमलव है, कि अशांत अनावर्ती दशमलव है, यही हमको बताना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हंड्रेड से थर्टी सिक्स में भाग देंगे। ठीक है, तो हंड्रेड है, हंड्रेड थर्टी सिक्स में पहाड़ा जाएगा नहीं, दशमलव बढ़ाएंगे, एक जीरो बढ़ेगा, क्या बन जाएगा, तीन सौ साठ। कितनी बार जाएगा, तीन बार, तीन सौ आ गया। माइनस करेंगे सिक्सटी आ गया, फिर एक जीरो बढ़ाएंगे और छः बार जाएगा, छः सौ आ जाएगा। और शेष, शेषफल क्या आ गया, जीरो आ गया, यानी शेषफल समाप्त हो गया। शेषफल समाप्त हो गया तो इसको किस प्रकार का दश-, इसको दशमलव लिखेंगे, दशमलव जीरो लगा लेते हैं आगे, जीरो दशमलव तीन छः। और ये किस टाइप का दशमलव है बता, बताना है और बताइए प्रत्येक दशमलव का प्रसार किस प्रकार का है। तो ये एक दशमलव है, इसका दस, ये एक भिन्न है, भिन्न को दशमलव में चेंज किए जीरो दशमलव तीन छः आया। अब हमको ये बताना ये किस प्रकार का है, तो हम आपको बता चुके हैं दशमलव तीन प्रकार का होता है, शांत दशमलव, पहला शांत दशमलव, दूसरा अशांत और आवर्ती दशमलव। <clears throat> तो ये किस प्रकार का है, जब समाप्त हो गया शेषफल जीरो आ गया तो ये कैसा दशमलव हो गया, ये शांत दशमलव है, शांत दशमलव है। तो आंसर हो गया जीरो दशमलव तीन छः और टाइप हो गया किस टाइप का, शांत दशमलव। ठीक है, अब दूसरा क्वेश्चन इसमें है, दूसरा है वन अपान इलेवन। अब इसको बदलने के लिए क्या करेंगे, इलेवन से भाग करेंगे वन में, टेबल जाएगी नहीं, क्या करेंगे, दशमलव बढ़ाएंगे, जीरो बन गया, अभी भी नहीं जाएगा। अब एक जीरो और बढ़ाएंगे, जब एक जीरो और बढ़ाते हैं तो ऊपर एक जीरो भी लिखना पड़ता है। ठीक है, अब ऊपर एक जीरो लिखना पड़ेगा, तो <clears throat> कितनी बार जाएगा, इलेवन नाइन जा ग्यारह नौ निन्यानवे माइनस वन आ गया, फिर क्या आएगा, दशमलव बढ़ा है, एक जीरो लिखेंगे, अभी भी नहीं जाएगा, फिर एक जीरो लिखेंगे, जब दो जीरो एक साथ लिखते हैं तो ऊपर भी एक जीरो बढ़ाते हैं, और फिर कितनी बार जाएगा, नाइन जा, और यही देखो वन फिर आ गया। तो यही शेषफल अब क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है। क्या हो रहा है, शेषफल रिपीट हो रहा है। तो आंसर क्या आ जाएगा, जीरो दशमलव जीरो नाइन, और रिपीट क्या हो रहा है, zero nine zero nine zero nine, ऐसे ऐसे रिपीट होता जा रहा है। तो जीरो नाइन के ऊपर बार लगा देंगे, बार लगा देंगे। और ये किस टाइप का होगा, जब, जब दशमलव का प्रसार क्या होता है, समाप्त नहीं होता है, बार बार रिपीट होने लगता है, तो उसको कहते हैं अशांत। अशांत और आवर्ती। हमने आपको बताया अशांत को एक और चीज कहते हैं, क्या कहते हैं? अनवसान, अनवसान, अनवसा, अनवसानी, अनवसानी आवर्ती या फिर अशांत आवर्ती, दोनों एक ही है, कंफ्यूज मत होइएगा। तो आपकी बुक में हो सकता है मिले अनवसानी आवर्ती या अनवसानी दशमलव, तो कंफ्यूज मत होइए, यही अनवसानी ही अशांत होता है। तो ये किस टाइप का दशमलव हुआ? अशांत और आवर्ती दशमलव, ठीक है। तो इसी तरह से आइए देखते हैं आगे। तो ये है क्वेश्चन नंबर थ्री, चार सही एक बटे आठ। इस ये मिक्स फ्रैक्शन में है, इसको चेंज कर लेंगे फ्रैक्शन में, क्या आएगा? आठ चौक बत्तीस एक तैंतीस, तैंतीस बटे आठ। इसको डिवाइड करके आंसर ले आना, ये होमवर्क है, ठीक। हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, जो कि थोड़ा अलग दिख रहा है, इसको करते हैं, देखते हैं क्या आता है। थर्टीन को डिवाइड करेंगे थ्री से, दशमलव बढ़ाएंगे जीरो, दो बार जाएगा, तेरह दूना छब्बीस, माइनस करेंगे छब्बीस चार तीस, चार आ गया, फिर जीरो जल्दी से करेंगे, तेरह तिया उनतालीस, एक चालीस, वन आ जाएगा, फिर एक बार जीरो बढ़ेगा, फिर भी टेबल नहीं जाएगी, एक जीरो और बढ़ाएंगे हंड्रेड बन जाएगा। जब दो जीरो एक साथ बढ़ता है तो ऊपर भी एक जीरो बढ़ाते हैं, हंड्रेड हो गया। तेरह सत्ते इक्यानवे, सात बार जाएगा, तेरह सत्ते इक्यानवे माइनस करेंगे कितना, हंड्रेड में से नाइन्टी वन जाएगा, नाइन आ जाएगा, ठीक, नब्बे बन गया। फिर पढ़ेंगे टेबल, कितनी बार जाएगा, तेरह छंग अठहत्तर, तेरह सत्ते इक्यानवे ज़्यादा हो जाएगा, तेरह छंग अठहत्तर, दस, दस में से आठ गया दो, आठ में से सात गया एक, फिर जीरो कितनी बार जाएगा, तेरह नवैया एक सौ सत्तर, नौ, तेरह नवैया एक सौ सत्रह माइनस करेंगे कितना आएगा, एक सौ सत्रह में से एक सौ बीस में से एक सौ सत्रह माइनस करेंगे थ्री आ जाएगा, जीरो, फिर तेरह दूना छब्बीस। अब देखिए यहीं से रिपीट होना चालू हो गया, कौन सा नंबर रिपीट हो रहा है, थ्री। जैसे ही हमारे पास रिमाइंडर थ्री आया और ये तीस बन गया, तो सेम कंडीशन यहाँ से फिर से रिकरिंग होने लगा, रिकरिंग मतलब रिपीट होने लगा। तो बस हम जैसे ही देखेंगे रिपीट होने लगा, वहीं पर इसको छोड़ देंगे और आंसर क्या लिखेंगे, आंसर हमारे पास two three zero seven six nine और टू फिर रिपीट हो रहा है तो टू नहीं लिखेंगे। इसी के बाद डॉट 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 ऐसे रिपीट होता जाएगा। तो जो नंबर रिपीट हो रहे हैं उसी के ऊपर क्या लगा देंगे, बार लगा देंगे।
दो से लेकर के नाइन तक बार लग गया। तो जी आंसर क्या हुआ? ज़ीरो दशमलव दो तीन ज़ीरो सेवन सिक्स नाइन, इसके ऊपर बार बार क्यों? क्योंकि ये रिपीट हो रहा है। कैसा दशमलव होगा ये? ये होगा आसान, आसान या अनवसानी, अशांत या अनवसानी। और क्या होगा? रिकरिंग यानी आवर्ती, आवर्ती। कहीं कहीं इसको अनवसानी पुनरावर्ती लिखेंगे या फिर अशांत आवर्ती लिखेंगे, दोनों बात एक ही हुई, ठीक है। तो ये है पूरा क्वेश्चन का आंसर। थोड़ा लेंथी है, यहाँ से इसको डिवाइड करेंगे और ऐसे करते आएंगे। जब लास्ट में कहाँ पर छोड़ेंगे, जब ये इसका रिमाइंडर यानी शेषफल रिपीट होने लगेगा। तो यहाँ से देखिए दो, फिर दो आ गया। अब इसके बाद आप करते जाएंगे, रिपीट होता चला जाएगा, तो इसको यहीं पर छोड़ देंगे। तो तीसरा क्वेश्चन होमवर्क है, चौथा हमने बता दिया। अब क्वेश्चन नंबर पाँच और छः में से पांचवा आसान है, छठा बताते हैं। ये देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव, दो बाटे ग्यारह, सिंपल आपको ग्यारह से दो में भाग देना है और फाइंड कर लेना है कैसा दशमलव है। तो हम इसको नहीं, ये वाला बताते हैं। चार सौ से भाग देना आपको थ्री ट्वेंटी नाइन, तीन सौ उनतीस में, ठीक है। तो देखते हैं तीन सौ उनतीस में भाग नहीं जाएगा, दशमलव बढ़ाएंगे, फट से जीरो लिखेंगे। कितनी बार जाएगा? लगभग आठ बार जाएगा। आठ चौक बत्तीस, बत्तीस सौ माइनस करेंगे कितना आएगा? जीरो नाइन, नाइन्टी आ गया। चार बार गया, चार ऊपर लिखेंगे, ठीक। नाइन्टी आ गया, दशमलव बढ़ा है, एक जीरो लिखेंगे। कितनी बार जाएगा? लगभग दो बार, चार दूना आठ सौ हो गया, माइनस करेंगे हंड्रेड आ गया। फिर एक जीरो बढ़ाएंगे, कितनी बार जाएगा? दो बार, चार दूना आठ सौ आ गया, माइनस करेंगे जीरो जीरो टू हंड्रेड आ गया, ठीक। फिर एक जीरो बढ़ाएंगे क्योंकि दशमलव बढ़ चुका है, तो फोर की टेबल कितनी बार? पांच बार, चार पंचे बीस, दो हजार आ जाएगा। यहाँ पर ये क्या हो गया? समाप्त हो गया, टर्मिनेट हो गया। टर्मिनेट हो गया तो इसका दशमलव किस प्रकार का हुआ? आंसर क्या होगा? आंसर क्या होगा? जीरो दशमलव फोर टू टू फाइव। और ये कहीं भी रिपीट नहीं हो रहा है तो इसको कुछ नहीं करेंगे, बस इसका टाइप क्या हो जाएगा? शांत दशमलव, शांत दशमलव, बस यही आंसर हो जाएगा, ठीक है। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है।